दिश भर में विश्व हिंदू परिश्य दुर बजरंग दल के और से शूरिय जागरन यात्रा निकाली जा रही है 16 दिसंबर से राजिस्थान में सालसर बालस जुई मंदे से शुरू ही यात्रा 24 सितंबर को इसका जियापुर में समापन होगा बजरंग दल के जुला सईयों जो संजय पंडित ने बताया कि आज वात्रा ने अलवर जुले में परविश किया जिसका विश्व हिंदू परिशद और बजरंग दल के पतादी कारी और कारी करताओ द्वारा स्वाकत क्या गया शहर के विबिन मार्गों से होती हुई शोर्य जागरन यात्र कंपनी बागिस्जित मैदान में पहुची यहां एक सभा आयजुत की गई सभा को कई वक्ताओ ने संभोजित किया यात्रा का मुख्यों देश्य सनातन धर्म के विरुद हो रही गर्दी वीधियों पर रोक ल पुलिस का ज्याता चल रहा है बड़ी संख्या में पुलिस ज्याता सभास दल पर भी तैनात रहा जो हिंदू विरोधी भार्त विरोधी जो सडियंतर चल रहे हैं उनको रोकने के लिए विसुन्दू परसद बजरंग दल दुवारा पुरे देश बर में सोरे जागरन यात यात्रा का सुबारम हुआ है और आज 19 तारीकों सुबह 10 बजे टेल को चोराय से हम रेली के रूप में इस यात्रा का स्वागत करके और कंपनी बाग में यहां पर इसे ध्रमसभा का आयोजन किया गया है इसी यात्रा का उद्देश है हिंदू समाज में जो इन सब यह यात्रा यहां से भर्दपुर जिले में प्रिवेस करेगी बीज जिले में करेगी और उसके बाद यह यात्रा लास्ट चोबिस तारिक को चैपुर में भुवे समापन हो गाए इसमें आज हमारे मुख्य वक्ता हैं स्रीमान अमरेजी भाई साब जोकी विसुन्दू परसद के केंद्री मंतरी है इसमें बिसुन्दू परसद धर्म जागरण यात्रा सालस हट से चलते हुई प्रतिक रास्तान के सहर में निकलते हुई आज सुबह टैल को चौराय अलवर में प्रिविस किया इसका बिसुन्दू परसद बजर्म जोड़ से स्वागत करके और अपने कंपनी वाग में अपनी सवा को सम्मोजित किया यहां से अलवर से बढ़पुर के लिए दीग बढ़पुर होती हुए दोहल पर होती है कोटा ऐसी प्रकार से यह और जैपुर में इसका समापन होग इसमें पर बजर्म करता पड़े जोड़ से और हिंदू को जगाने का काम कर रहे है।